प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप सभी लोगों का मोस्ट वेलकम है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल Target Board में। तो my dear students, कानों कान आप लोगों को तो भी खबर हो ही गया होगा कि आज आपके लिए एक नई खुशखबरी निकल करके आई है, और वह है कि आपका जो मैट्रिक परीक्षा का रूटीन है वह Bihar board के द्वारा जारी कर दिया गया है। सब लोगों को ऐसा उम्मीद था कि भाई 17 फरवरी से मैट्रिक का एग्जाम होने वाला है, 17 फरवरी से ही होगा जैसा कि पिछले साल हुआ था। लेकिन अचानक Bihar board ने एक बड़ा बदलाव किया अपने मैट्रिक के रूटीन में, और इस रूटीन को पिछले साल की अपेक्षा तीन दिन पहले रखा और 14 फरवरी से ही आप लोगों का मैट्रिक का परीक्षा शुरू कर दिया गया। तो प्यारे बच्चों, 14 फरवरी से आप लोगों का मैट्रिक का परीक्षा स्टार्ट हो जाएगा। तो अब आप लोग 17 फरवरी का वेट मत करिए, क्योंकि 14 तारीख से ही आप लोगों का परीक्षा शुरू होने वाला है। लेकिन हाँ, Bihar board इतना अच्छा किया है इस बार कि इसका कोई जवाब ही नहीं है। जो भी हार्ड हार्ड सब्जेक्ट आप लोगों को लगता है उसका परीक्षा सबसे पहले लिया जा रहा है। यानी सबसे ज्यादा हार्ड आप लोगों को गणित लगता है, गणित से बहुत ही ज्यादा डर लगता है ना, तो गणित का परीक्षा सबसे पहला दिन हो जाएगा। यानी 14 तारीख को मंगलवार का दिन है प्यारे बच्चों, बहुत ही शुभ दिन है। तो उसी शुभ दिन की घड़ी में आप लोगों का मैथ का परीक्षा लिया जाएगा, गणित का। और प्यारे बच्चों, सबसे पहला दिन अगर सबसे हार्ड सब्जेक्ट का परीक्षा खत्म हो जाता है तो फिर सारा बोझ हल्का हो जाता है। तो प्यारे बच्चों, आज हम आपको यहां पर रूटीन बताने वाले हैं कि कौन से दिन किस सब्जेक्ट का परीक्षा है, कितने बजे से परीक्षा है, कैसे कैसे परीक्षा का पूरा शेड्यूल होगा, इस वीडियो में आपको पूरा जानकारी मिलेगा। तो प्यारे बच्चों, आप लोग इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करिए ताकि हर एक बच्चे के पास यह वीडियो पहुंच जाए और सारे बच्चे को यह जात तो सारे बच्चे को यह बात की जानकारी हो जाए कि हाँ भाई, कहीं ना कहीं Bihar board हमारे लिए अब बेहतर किया है। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि आप लोग यहां पर देख रहे हैं, मैट्रिक का रूटीन जारी कर दिया गया है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा, और वार्षिक माध्यमिक परीक्षा 2023 के लिए यह फाइनल रूटीन है। अब इसमें कोई बदलाव नहीं किया जाएगा, कोई छेड़छाड़ नहीं किया जाएगा, क्योंकि Bihar board जो एक बार नोटिफिकेशन देता है लगभग लगभग उस पर वह अडिग रहता है। तो प्यारे बच्चों, यहां पर दो शिफ्ट में आपका परीक्षा लिया जाएगा, प्रथम शिफ्ट और द्वितीय शिफ्ट, जिसको आप लोग पहली सिटिंग और दूसरी सिटिंग बोलते हैं। तो पहली सिटिंग का समय आपको पता है साढ़े नौ बजे से पौने एक बजे तक रहता है, और दूसरी सिटिंग का जो समय है वह प्यारे बच्चों एक पैंतालीस से पांच बजे तक रहता है। तो सब लोगों को इसका जानकारी है, सब लोग इसके बारे में अच्छे तरीके से जानते हैं। तो यहाँ पर प्यारे बच्चों चौदह तारीख से आपका परीक्षा होने वाला है, चौदह तारीख से आपका परीक्षा शुरू हो जाएगा और चौदह तारीख मंगलवार के दिन आप लोगों का गणित का परीक्षा लिया जाएगा। गणित यानी कि मैथ का परीक्षा, यानी कि पहला दिन, पहला दिन ही आपका पूरा डर खत्म होने वाला है। पहला दिन ही आपका सूर, आपका टोटल जो साल भर का डर है ना कि गणित में क्या होगा, मैथ में क्या होगा, वह पहला, वह पहला दिन ही खत्म हो जाएगा।
दूसरा दिन यानी कि 15 तारीख को विज्ञान का, मैथ के बाद अगर सबसे ज्यादा डर आपको लगता है तो वह साइंस में लगता है, या फिर बोले तो साइंस सब्जेक्ट आप लोगों के लिए आसान भी लगता है। तो प्यारे बच्चों दूसरा दिन ही गणित का परीक्षा है, यानी विज्ञान का परीक्षा है 15 तारीख को। 16 तारीख गुरुवार के दिन आप लोगों का सामाजिक विज्ञान का परीक्षा है। देख रहे हैं ना, सबसे पहला दिन गणित जो कि सबसे हार्ड सब्जेक्ट आप लोगों को लगता है, उसके बाद विज्ञान जो सेकंड हार्ड सब्जेक्ट है, उसके बाद सामाजिक विज्ञान जो थर्ड हार्ड सब्जेक्ट है। यानी कि जितने सारे भी हार्ड सब्जेक्ट हैं उनका एग्जाम पहले लिया जा रहा है ताकि आप लोगों का बोझ हल्का हो, और जो आसान सब्जेक्ट है उसे लास्ट में दीजिए और चैन से एकदम दीजिए, कहीं किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं। तो आपके पास भरपूर समय है कि पहला दिन ही जितना ज्यादा से ज्यादा तैयारी करके जाइए और एकदम गजब तरीके से लिखिए परीक्षा में, और मैथ में हंड्रेड में से हंड्रेड लेकर के आइए। तो यहां पर Bihar board इस बार बहुत ही अच्छा किया है। Bihar board का रूटीन देख करके हम तो पर्सनली बहुत ज्यादा खुश हुए, और ऐसा हम उम्मीद करते हैं कि हमारे जितने सारे भी स्टूडेंट हैं सारे स्टूडेंट खुश हुए होंगे इस प्रकार के रूटीन को देख करके। पहले क्या होता था ना कि गणित सबसे लास्ट दिन रहता था, पहले गणित सबसे अंतिम दिन रहता था, तो वहां पर दिक्कत हो जाता था, बच्चे लोग ज्यादा भयभीत रहते थे कि सबसे लास्ट दिन गणित है और समय भी नहीं मिल रहा है, लगातार परीक्षा है, तो कैसे तैयारी होगा। तो अब यहां पर सबसे पहला दिन ही गणित कर दिया गया है, कोई दिक्कत नहीं, पहली सीटिंग में भी दूसरी सीटिंग में भी, ठीक है, पहली सीटिंग में भी गणित, दूसरी सीटिंग में भी गणित। तो 14 तारीख को गणित का परीक्षा है, 15 तारीख को विज्ञान का परीक्षा है, 16 तारीख को सामाजिक विज्ञान का है, 17 तारीख को अंग्रेजी का परीक्षा है। देख लीजिए, यानी कि जो चार हार्ड सब्जेक्ट हैं वह चारों हार्ड सब्जेक्ट सबसे पहले निकाल दिया गया है, चारों हार्ड सब्जेक्ट सबसे पहले खत्म। उसके बाद बीच में दो दिन का गैप दिया गया है, दो दिन का समय दिया गया है प्यारे बच्चों, यानी कि 17 तारीख को जब आपका परीक्षा होगा उसके बाद 18 तारीख यानी 18 फरवरी और 19 फरवरी, या दो दिन छुट्टी रखा गया है। 18 फरवरी को भी छुट्टी है, 19 फरवरी को भी छुट्टी है। तो 18 फरवरी और 19 फरवरी को बहुत ही गजब तरीके से तैयारी करने का मौका Bihar board आपको दिया है कि आप लोग 18 फरवरी और 19 फरवरी को अच्छे से घर में बैठ करके तैयारी करिए और उसके बाद 20 फरवरी को जाकर के आप लोग हिंदी का एग्जाम दीजिए। तो 20 फरवरी को आपका हिंदी का एग्जाम हो जाएगा और लगे हाथ 21 फरवरी को संस्कृत का भी एग्जाम हो जाएगा। यानी कि इस बार जो Bihar board के द्वारा रूटीन सेट किया गया है वह सोने पे सुहागा है, बहुत ही जबरदस्त रूटीन है। हमें तो ऐसा उम्मीद है कि आप लोगों को भी यह रूटीन बहुत ही ज्यादा पसंद आएगा प्यारे बच्चों, बहुत ही ज्यादा पसंद आएगा, क्योंकि सबसे पहला दिन जो गणित निकाल दिया ना, यह बहुत ही उत्तम चीज है, बहुत ही बढ़िया किया है Bihar board. इसके लिए हम Bihar board को personally thank you so much बोलना चाहते हैं कि आप लोग स्टूडेंट के बारे में कम से कम इतना सोचिए कि पहला दिन ही गणित का एग्जाम ले लिए। बच्चे सबसे ज्यादा गणित से ही भयभीत होते हैं, बच्चे सबसे ज्यादा गणित से ही डरे रहते हैं, और अगर गणित का एग्जाम पहला दिन खत्म हो गया तो फिर बच्चों का आधा प्रेशर दूर हो जाता है। चलो गणित का एग्जाम तो गया, जो सबसे बड़ा मतलब कि जो समस्या रहता है ना वह गणित को लेकर के रहता है।
तो उम्मीद करते हैं कि यह रूटीन आप लोगों को आप लोगों को भी बहुत अच्छा लगेगा। और कैसा लगा आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि हाँ Bihar board के द्वारा इस बार रूटीन कैसा सेट कर दिया गया है। बहुत सारे बच्चे सुबह से ही लगातार फोन कर रहे हैं कि सर क्या यह जो रूटीन निकल रहा है सही है कि गलत है। तो प्यारे बच्चों 110% सही है, बिल्कुल सही है। और आप लोगों का जो परीक्षा है ना वह इसी रूटीन के जरिए अब लिया जाएगा। अगर इसमें किसी प्रकार का कोई बदलाव किया जाता है, कोई चेंजिंग होता है, तो फिर उसका जानकारी हमारे द्वारा सबसे पहले आपको दिया जाएगा। इस बात का पूरा गारंटी आप लोग रखिए। और हाँ, सबसे पहले जानकारी लेने के लिए आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब करके रखना होगा। तो सारे बच्चे अभी के अभी नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जैसे ही कोई अपडेट आए उसका सबसे पहला नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। और हाँ, एक महत्वपूर्ण चीज कहना चाहते हैं कि जो बच्चे अभी तक परीक्षा की तैयारी से डरे हुए हैं, परीक्षा की तैयारी में अपना पूर्ण रूपेण नहीं दिए हैं ना, उनके लिए एक तारीख से क्रैश कोर्स पे पढ़ने का एक सुनहरा मौका है कि आप लोग क्रैश कोर्स में पढ़ाई कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, Target Board एप्लीकेशन पर एक तारीख से क्रैश कोर्स शुरू होने जा रहा है। तो जो भी बच्चे क्रैश कोर्स करना चाहते हैं वे Target Board एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से Download कर ले, ठीक है। Target Board एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से Download करिए, वहां पर अपने मोबाइल नंबर से रजिस्टर करिए, वहां पर अपने मोबाइल नंबर से रजिस्टर कर लीजिए, ठीक है। और मात्र एक सौ निन्यानवे रुपया पे करने के बाद आपको क्रैश कोर्स भी मिल जाएगा। उसके अलावा आपको चैप्टर वाइज नोट्स मिलेगा। और जैसा कि आप सब लोग जानते हैं ना कि जो सेंटअप एग्जाम हुआ अभी हाल ही में, तो सेंटअप एग्जाम में प्यारे बच्चों बहुत ज्यादा सवाल इस नोट्स से ही मिले हैं, बहुत ज्यादा हद तक लगभग 95% जो सवाल थे ना वह इसी नोट्स से टकराए हैं। तो प्यारे बच्चों, अगर आप लोगों को भी यह नोट्स चाहिए तो इसके लिए Target Board एप्लीकेशन Download करना होगा। प्ले स्टोर में जाइए, सर्च करिए और सबसे पहला नंबर जो एप्लीकेशन है वह Target Board है, जो कि Bihar board का इस समय सबसे लेटेस्ट एप्लीकेशन में से एक चल रहा है, जहां पर हर एक प्रकार का फैसिलिटी आपको उपलब्ध करवाया जा रहा है। मात्र एक सौ निन्यानवे, जो कोई कुछ नहीं है, कुछ नहीं, मात्र एक सौ निन्यानवे प्यारे बच्चों कुछ नहीं है हमारे लिए और नहीं आपके लिए। तो अभी के अभी आप लोग जाइए और Target Board एप्लीकेशन को Download करिए। और यह जो परीक्षा आप लोगों का लिया जा रहा है यह बहुत ही जबरदस्त तरीके से इस बार लिया जाएगा, तो इसका तैयारी भी आप लोगों को एकदम पूरा अच्छे से होना चाहिए, क्योंकि भाई पहला दिन ही गणित है, दूसरा दिन विज्ञान है, तो तैयारी भी उस लेवल का होना चाहिए। तो उम्मीद करते हैं कि यह नोटिफिकेशन आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगा होगा, आप लोग एकदम संतुष्ट होंगे इस नोटिफिकेशन से, इस रूटीन से आप लोग संतुष्ट होंगे। और कितना संतुष्ट हैं यह आप लोग कमेंट में जानकारी देकर के जरूर बताइएगा। आपके कमेंट का इंतजार रहता है प्यारे बच्चों, आपका कमेंट हम एक एक कमेंट पढ़ते हैं, तो आप लोग नीचे कमेंट जरूर करिएगा। तो इस प्रकार का नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। फिर मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।